जनपद में बाढ़ के कहर से कई क्षेत्रों में त्राही त्राही मची हुई है। एक और जहां जिला प्रशासन द्वारा बाढ़ पीड़ितों को राहत सामग्री व अन्य व्यवस्थाएं पहुंचाने का प्रयास किया जा रहा है, वहीं समाज सेवी राजवर्धन सिंह उर्फ राजू भी सवाजपुर क्षेत्र के बाढ़ प्रभावित गांवों में लगातार राहत शिविर लगाकर राहत सामग्री वितरित करने का काम कर रहे हैं। राजवर्धन सिंह राजू ने बाढ़ राहत शिविर लगाकर पीड़ित ग्रामीणों तक नाव से भोजन पहुंचाया। वह लगातार बाढ़ प्रभावित क्षेत्रों में मिशन आत्मसंतुष्टि के माध्यम से लंगर करा रहे हैं, पीड़ितों की बढ़ चढ़कर मदद कर रहे हैं। स्थानीय ग्रामीणों से मुलाकात कर प्रभावित गांव का जायजा भी ले रहे हैं। गौरतलब है कि सवायजपुर क्षेत्र में आजकल भीषण बाढ़ का प्रकोप है। नदियों के बीच बसे गांव उनके नागरिक इस समय संकट के दौर से गुजर रहे हैं। स्थानीय नेताओं की उपेक्षा के बीच मिशन आत्मसंतुष्टि संस्था ने बाढ़ प्रभावित क्षेत्रों में मदद का हाथ बढ़ाया। मिशन आत्मसंतुष्टि के संरक्षक राजवर्धन सिंह के प्रतिनिधि अमीर मंसूरी ने मंगलवार को बाढ़ प्रभावित क्षेत्र में आदि गांव का दौरा किया। इस दौरान उन्होंने पानी में फंसे ग्रामीणों के बीच नाव से पहुंचकर खाना खिलाया, बल्कि ग्रामीणों से हालत का जायजा भी लिया। कई परिवारों को आर्थिक सहायता प्रदान की गई। इस दौरान राजवर्धन सिंह ने पीड़ित ग्रामीणों की हर संभव मदद करने का भरोसा दिलाया। उन्होंने तत्काल प्रभाव से रहने और भोजन की व्यवस्था कराने के लिए टीम को निर्देशित किया है। राजवर्धन सिंह राजू भैया ने कहा कि मिशन आत्मसंतुष्टि का उद्देश्य जनता की सेवा करना है। आत्मसंतुष्टि मिशन की ओर से बाढ़ प्रभावित क्षेत्र कहारकोला, अतरजी एवं विरमपुर में भोजन की व्यवस्था कराई गई। निःशुल्क भोजन की उपलब्धता के लिए व्यवस्था बाढ़ की विषय विभाग खत्म होने तक संचालित की जाएगी और इसके कार्य के इस सराहनीय कार्य की बाढ़ग्रस्त गांव में सराहना की जा रही है। हरदोई से अखिलेश सिंह की रिपोर्ट।
कौन सी झोपड़ी जाली थी?
जाए वाली गेहूँ भूस और रोटी हो तो वहाँ चूल्हा वूल्हा सब भीगे।
आपके बीच कोई आया? किसी ने आपको देखा कि किसी ने हालचाल लिया?
नहीं आए, नहीं ले भैया, नहीं भोजन नहीं आए, भोजन भी नहीं आए, अपना आप बना खा, कहीं चीज नहीं आए मेरे को।
कैसे भोजन यापन कैसे हो रहा जब से बाढ़ आई है? न...